Hello students, आज हम इस वीडियो में Competition Commission of India that is CCI को डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम इनके overview, structure, objective, function, power और पेनाल्टी सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, नाम से क्या समझ में आ रहा है, Competition Commission of India, मतलब एक कमीशन सेटअप की गई है किसके रिगार्डिंग, कॉम्पिटिशन्स के रिगार्डिंग। तो हमें पता है कि किसी भी इकोनॉमी को सस्टेन करने के लिए, क्रिएट करने के लिए, बनाए रखने के लिए कंपटीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। क्योंकि फेयर कंपटीशन रहेगा तो क्या चीज़ें होंगी कि जो कंज्यूमर होते हैं ना उनके लिए बहुत प्रॉफिटेबल होता है और मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा एंट्री होगी, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेसमैन इन्वॉल्व होंगे। पर अगर कंपटीशन फेयर नहीं हुआ तो ये सारी चीज़ों में प्रॉब्लम आएगी। तो इस चीज़ को मेंटेन रखने के लिए कि फेयर कंपटीशन हो इकोनॉमी में, कंपटीशन एक्ट और CCI को कॉन्स्टिट्यूट किया गया, राइट। अब कंपटीशन एक्ट 2002 था जो कि अमेंडमेंट होकर 2007 आया आपका, 2009 है। तो ये कंपटीशन एक्ट में तो अमेंडमेंट होती रही, पर CCI भी कॉन्स्टिट्यूट किया गया रिगार्डिंग कंपटीशन एक्ट, मतलब जो भी कंपटीशन एक्ट में रूल्स एंड रेगुलेशन है वो प्रॉपरली एग्जीक्यूशन में रहें और आपका जो पूरा कंपटीशन है आपकी इकॉनमी का, आपकी कंट्री का, वो फेयर हो, इसी के रिगार्डिंग ये कमीशन सेटअप की गई थी। सो बेसिकली ये जो ये जो कमीशन थी वो क्या करती, जितने भी एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स हैं ना उनको स्टॉप करती, उनको रोकती, ऐसे कोई भी एग्रीमेंट्स को होने के लिए मना करती जो चीज़ें कंपटीशन के बियॉन्ड होती, तो जो माल प्रैक्टिसेस को बढ़ावा देती हैं बेसिकली। या फिर मैं ऐसे कहूँ कि ऐसी इंटरप्राइजेस को स्टॉप किया जाता है जो कि अपनी पोजीशन, जो डोमिनेंट पोजीशन है ना वो होल्ड करती हूँ, मतलब जो पोजीशन को अब्यूज़ कर रही हूँ। बेसिकली मीन्स ये कि अगर मैं पावरफुल हूँ तो मैं पावरफुल होके मैं मोनोपोली क्रिएट कर दूँ मार्केट में, मैं जो कहूँ वही होगा, है ना। तो इस तरीके से अगर जो लोग इस पोजीशन को अब्यूज़ कर रहे होंगे उस तरह के इंटरप्राइजेस को स्टॉप करना, उनके वर्किंग को स्टॉप करना, कॉम्बिनेशंस को रेगुलेट करना। कॉम्बिनेशन को रेगुलेट करने का मतलब हो गया जैसे मर्जर, एक्विजिशन, है ना, एमलगमेशन, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं जहाँ पे एक बिजनेस एंटिटी दूसरे बिजनेस एंटिटी के साथ मिल जाती है और मर्ज होके एक सिंगल एंटिटी बन जाती है ना, और हम देखते हैं बहुत सारे मर्जर एमलगमेशन होते रहते हैं। तो इस कॉम्बिनेशन, इनको हम कॉम्बिनेशन करें, इसको भी रेगुलेट करना आपकी CCI का वर्क रहा। तो कैसे CCI इन सब चीज़ों को रेगुलेट करेगी, क्यों रेगुलेट कर रही है? क्योंकि देखिए मर्जर एंड एक्विजिशन कहीं ना कहीं मोनोपोली डोमिनेंट पोजीशन को क्रिएट करने के लिए भी मेंटेन किए जा सकते हैं और किए जाते भी हैं। जैसे मान लीजिए चार पाँच चार पाँच एंट्री है, मतलब एंटिटी हैं, राइट। कोई भी मान लीजिए मैं एक एंटिटी हूँ, इसी तरह दो चार एंटिटीज़ और मार्केट में हैं, और जिस प्रोडक्ट की, जिस प्रोडक्ट का प्रोडक्शन हमारी कंपनी में होता है, सेम प्रोडक्ट का प्रोडक्शन बाकी कंपनीज भी कर रही हैं, वो मार्केट में अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करती हैं। पर मैं क्या कर रही हूँ, ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन अर्न करने के लिए कॉस्ट को कम करके और प्रॉफिट मार्जिन को बढ़ा के बहुत ज़्यादा महंगे प्राइसेस पर उसको मार्केट में सेल कर रही हूँ। लेकिन वहीं जहाँ मेरे बाकी जो बिजनेस एंटिटीज़ थी जिनको हम अपना कॉम्पिटिटर कहते हैं, वो सारी की सारी उतना प्रॉफिट मार्जिन नहीं ले रही हैं और एक नॉर्मल प्राइस पर उस प्रोडक्ट को सेम क्वालिटी क्वान्टिटी के साथ इशू कर रही हैं, मतलब मार्केट में लॉन्च कर रही हैं। ऐसे सिनेरियो में मेरे लिए प्रॉब्लम आ रही है। अब ये है कि मेरा मार्केट का जो कैप है वो बहुत ज़्यादा है, मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ा है, तो मैं क्या कोशिश करूँगी कि बाकी जो बिजनेस एंटिटीज, जो तीन चार एंटिटीज़ मेरे सामने सेम प्रोडक्ट की हैं, इनको मर्ज करके अपने में इन्वॉल्व कर लूँ, इंक्लूड कर लूँ, इनको कंबाइन कर लूँ। उसके बाद तो सिर्फ मेरा ही रहेगा, तो जितना प्रॉफिट मार्जिन मैं रख के मार्केट में सेल करना चाहूँगी करूँगी। तो इससे क्या होगा कि अगर इस तरह का भी कोई कॉम्बिनेशन किया जा रहा हो जिससे कि कहीं ना कहीं डोमिनेंट पोजीशन होल्ड करने की कोशिश की जा रही हो, या फिर हम ये कहें मोनोपोली क्रिएट करने की कोशिश की जा रही हो, या जो छोटे मोटे स्मॉल बिजनेसमैन है उनको उनको ख़त्म करने की कोशिश की जा रही हो कि इस तरह के बिजनेसमैन को मार्केट में आने ही ना दिया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेसमैन मार्केट में आए ही ना, क्योंकि ज़्यादा लोग आएंगे तो कंपटीशन बढ़ेगा। तो आप उन सबको ख़त्म करने के लिए अगर कोई अमलगमेशन मर्जर कर रहे हो तो इसीलिए CCI का ये भी ज़रूरी है ना कि इस तरह के मर्जर एंड अमलगमेशन को वो ध्यान दे, उसको रेगुलेट करे कि कॉम्बिनेशन का नेचर क्या है, क्यों किया जा रहा है मर्जर, है ना, क्योंकि इन सब की वजह से क्या होता है, कहीं ना कहीं जो कॉम्पिटिशन है उस पर एडवर्स इफेक्ट पड़ता है। तो इन सब बातों को सोचते हुए, ध्यान में रखते हुए ही कंपटीशन एक्ट और CCI को कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, राइट। तो जो इंडिया की Competition Commission of India है, मींस CCI है, बेसिकली वो क्या करती है, उसका ऑब्जेक्टिव था कि जो भी आपकी कंपटीशन एक्ट में जितनी बातें कही गई हैं उन सारे चीज़ों को, उनके सारे ऑब्जेक्टिव्स को, उनसे सारे उनके सारे रूल एंड प्रोविजंस को प्रॉपरली अचीव करा पाना। मतलब एक होता है ना कि एक एक मेन अथॉरिटी बैठ जाती है और फिर जो आपका जो भी रूल एंड रेगुलेशन बताया गया हो वो अथॉरिटी कोशिश करती है कि उन उन रूल और रेगुलेशन को प्रॉपरली इम्प्लीमेंट कराना। सेम इसी तरीके से कंपटीशन एक्ट बनाया गया, तो अब एक अथॉरिटी बिठा दी गई, that is CCI, ये कमीशन बिठा दी गई जिसका काम था कि उस एक्ट के हिसाब से सारी चीज़ों को रेगुलेट करना। जिस मोटिव से उसको स्टैब्लिश किया गया था, जिस मोटिव से उस एक्ट को बनाया गया था, उस मोटिव को अकम्प्लिश करना। तो इसी पर्पज़ के लिए जो कमीशन है ना वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टैब्लिश की, और कब स्टैब्लिश की, फोर्टीन अक्टूबर 2003 को ये कमीशन इस्टेब्लिश की गई कि एक्ट तो आ गया पर एक्ट को प्रॉपरली इंप्लीमेंट करना और वो वैसे ही एक्ट के हिसाब से काम वह प्रैक्टिकली हो रहा है कि नहीं उसको देखने के लिए, और कोई इश्यूज आ गए तो उसको हैंडल करने के लिए CCI इस्टेब्लिश करी गई, राइट। CCI, CCI establish 2003 में की गई थी, पर जो इसकी वर्किंग हुई ना, फुल्ली फंक्शन जो CCI ने स्टार्ट किया था वो 2009 में स्टार्ट किया था, और जो पहले चेयरमैन बने थे ना वो धनेंद्र कुमार थे CCI के, राइट। सो अब हम बात करते हैं कि CCI का मेन ऑब्जेक्टिव क्या क्या रहा। तो देखा जाए तो मेन चार ऑब्जेक्टिव थे। पहला चीज़ तो क्या था कि ऐसी सारी प्रैक्टिसेस को एलिमिनेट करना जो कंपटीशन पे एडवर्स इफेक्ट डालती हैं, क्योंकि ये माना जाता है कि कंपटीशन बहुत ज़रूरी है, है ना। कंपटीशन अगर हेल्दी होता है ना तो वो मार्केट के लिए बहुत अच्छा होता है, कंट्री के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग रहेंगे तो चीज़ों को और अच्छे से करने की क्वालिटी की सामने मेरा कॉम्पिटिटर, तो जैसे होता है ना स्टडीज़ में होता है कि अगर मेरा कॉम्पिटिटर अच्छे मार्क्स पाया तो मैं और मेहनत करूँगा और अच्छे नंबर पाऊँगा, तो ये हेल्दी कॉम्पिटिशन हो गया। वहीं अनहेल्दी कॉम्पिटिशन कैसे हो जाएगा कि मेरा कॉम्पिटिटर वो कैंडिडेट अच्छा मार्क्स पा रहा है तो अब मैं उसे पढ़ने ही नहीं दूंगा, उसके नोट्स गायब कर दूंगा या उसको मार्केट से हटा दूंगा, तो उसको पढ़ाई ही नहीं करने दूंगा। तो ये क्या कर रहे हो कि कंपटीशन को अनहेल्दी बनाना। अगर वही मैंने अच्छे से ट्रीटमेंट दिया तो अब आप और मेहनत करोगे तो आपकी क्लास के लिए तो ये अच्छा हो गया ना कि जहाँ सिर्फ एक बच्चा अच्छा परफॉर्म करता, अब उसको देख के दो, दो बच्चे और अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, उस कॉम्पिटिशन को हैंडल करें। तो कॉम्पिटिशन ना से ग्रोथ होती है, इकॉनमी की ग्रोथ होती है, तो इसीलिए कॉम्पिटिशन बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन हेल्दी कंपटीशन इंपॉर्टेंट है। तो वो सारी एक्टिविटीज़ को एलिमिनेट करेगी CCI जो एक अच्छे कॉम्पिटिशन्स को एडवर्स इफेक्ट डालती हैं, right. Promote and sustain competition, competition बना रहे, कंपटीशन रहे, ये चीज़ को मेंटेन करना। और इसको बहुत ईजिली अपने क्लासरूम लेवल पे आप देख सकते हैं। समटाइम्स आप देखेंगे कि, अ, जैसे आप देखते हैं ना पर्टिकुलरली, अ, पेंटिंग कंपटीशन हो रहा है, ड्राइंग कंपटीशन हो रहा है, स्पीच कंपटीशन होता है, डिबेट कंपटीशन होता है। ये कंपटीशन क्यों कराया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करें। तो इससे क्या होगा कि लोग पार्टिसिपेट करेंगे किसी ना किसी चीज़ को विन करने के लिए, पर पार्टिसिपेशन बढ़ेगा तो लोगों की नॉलेज तो बढ़ी, उतनी देर के लिए वो इंसान उस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करे तो उस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में तो जानेगा। तो कंपटीशन बना रहे जिससे लोगों को अवेयरनेस मिलती रहे, मार्केट ग्रो करता रहे, इकोनॉमी ग्रो करती रहे, इसके लिए कंपटीशन का बने रहना ज़रूरी है। तो CCI ये भी कोशिश करेगी कि जो एडवर्स इफेक्ट आ रहे हैं उसको तो हटाइए हटाइए, साथ ही में कम-, कंपटीशन को मेंटेन रखे और बढ़ावा दे उन चीज़ों को, उस पर भी वर्क करेगी। इनका मेन ऑब्जेक्टिव रहा है। इसके अलावा थर्ड जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, कंज्यूमर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, है ना। क्योंकि ऐसा ना हो कि, अ, आप जो कंज्यूमर है, क्योंकि अगर मार्केट में कहीं भी कोई चीज़ हुई, मोनोपोली क्रिएट हुई या, अ, फेयर कंपटीशन नहीं हो रहा है, तो जो एडवर्स इफेक्ट जाता है ना वो किस पे जाता है, कंज्यूमर पे जाता है। ऑब्वियस सी बात है कंट्री पे तो जाता ही जाता है, पर जो पब्लिक है ना वो ज़्यादा इफेक्टेड होती है, कंज्यूमर्स, क्योंकि उनको वो प्रोडक्ट लेना है, वही पे प्राइस पे करने वाले हैं, मार्केट में वही प्राइस पे करते हैं। तो बट ऑब्वियस सी बात है अगर वहाँ पर गड़-, गड़बड़ी हो रही होगी, वहाँ पर चीज़ें गलत हो रही होंगी, माल प्रैक्टिसेस हो रही होगी, या समझिए कंपटीशन में खुद को आगे बढ़ाने के लिए आप वर्स्ट क्वालिटी के प्रोडक्ट को रख के और बहुत चीप प्राइस पे आप प्रोडक्ट को शुरू कर दिए सेल करना, तो उससे प्रोडक्ट जो परचेज़ कर रहा है वो सस्ते दिख के तो परचेज़ कर लेगा कंज्यूमर, लेकिन उसकी क्वालिटी ख़राब रहेगी। और ये प्रोडक्ट कुछ भी हो सकता है, एफ एम सी जी की चीज़ें भी हो सकती हैं, है ना, तो कोई भी चीज़ प्रोडक्ट हो सकती है, तो उसका इफेक्ट तो कंज्यूमर पे पड़ेगा ना। तो उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना भी CCI की ऑब्जेक्टिव में से एक रहा है। और मार्केट जो ट्रेड मार्केट है इंडिया का ना, वो अच्छे से, अ, अच्छे से बढ़ सके, अच्छे से वो वर्कआउट कर सके, वो भी इंश्योर करना CCI का ऑब्जेक्टिव रहेगा। क्योंकि अगर, अ, ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट इंट्रेंट्स पार्टिसिपेंट्स, अ, मार्केट में आएंगे नहीं तो फिर कंपटीशन बढ़ेगा नहीं, और अगर ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट नहीं करेंगे मार्केट में, ज़्यादा बिजनेसमैन इन्वॉल्व नहीं होंगे, ज़्यादा लोग बिजनेस करने आएंगे नहीं, तो ग्रोथ कहाँ से होगी। आपने देखा ना, इसी वजह से startup India and all, make in India जैसे प्रोजेक्ट्स को लाया गया, चीज़ें की गई कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ, ट्रेड करें, है ना। तो इन चीज़ों को भी बढ़ावा देना CCI का, अ, मेन ऑब्जेक्टिव रहा है। इसके अलावा।
CCI और क्या करती है, CCI को ये भी ज़रूरी है कि अगर कोई दूसरी authority, law authority, statutory authority कोई ओपिनियन मांगती है रिगार्डिंग कंपटीशन इश्यूज़, तो उसमें भी CCI को अपना ओपिनियन फ्रेम करके देना होगा, है ना। और इसके अलावा कंपटीशन से रिलेटेड जो पब्लिक में अवेयरनेस फैलानी है, जो ट्रेनिंग देनी है कंपटीशन इश्यूज़ के रिगार्डिंग, वो सबको ट्रेन करना, उनको नॉलेज प्रोवाइड करना, पब्लिक को अवेयर करना, प्रमोट करना, इन सब चीज़ों का भी वर्क जो होता है वो CCI पे ही रहेगा। क्लियर है। अब हम बात करते हैं कि स्ट्रक्चर क्या है CCI का। हमें ये तो समझ में आया कि कमीशन क्यों स्टैब्लिश की गई, क्योंकि कमीशन इन सारे पर्पस की वजह से बिठाई गई कि कंपटीशन एक्ट बन रहा है और ये सारे रीज़न है जिससे कि अच्छे से कंपटीशन हो सके, CCI को स्टैब्लिश करना है। तो कमीशन जो ये बिठाई जा रही है, जो ये अथॉरिटी बैठ रही है, उनका स्ट्रक्चर क्या होगा, कौन लोग होंगे, कितने लोग होंगे। तो अब हम यहाँ पे स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि CCI के स्ट्रक्चर्स या मेंबर्स कौन होंगे और कितने होंगे। जो भी मेंबर्स CCI में होते हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू अपॉइंटेड होते हैं और इस कमीशन में एक जो होता है वो चेयरपर्सन होता है और उसके अलावा मैक्सिमम छः मेंबर की ज़रूरत होती है। कम से कम दो मेंबर होने चाहिए और मैक्सिमम सिक्स मेंबर्स होने चाहिए और एक कौन होना चाहिए, चेयरपर्सन होना चाहिए। मतलब टोटल सेवन आप कह सकते हैं मैक्सिमम जो इस कमेटी में या इस अथॉरिटी में, इस कमीशन में लोग बैठेंगे, आयोग मतलब जो पूरे लोग बैठने वाले हैं ना इस कमीशन में, उसमें कितने लोग बैठेंगे, छः लोग होने, मतलब सिक्स प्लस वन सेवन लोग होने चाहिए मैक्सिमम। और कम से कम कितने होने चाहिए, थ्री होने चाहिए, दो मेंबर और एक चेयरपर्सन होना चाहिए। इतने लोग आपके कमीशन में होने चाहिए। क्लियर है। अब इनकी जो अपॉइंटमेंट होती है वो कौन करेगा, आपके सेंट्रल गवर्नमेंट करेंगे। तो जो चेयरपर्सन और मेंबर होते हैं वो फुल टाइम होते हैं, मतलब वो ऐसा नहीं कि यहाँ पे भी काम करेंगे और किसी और भी डिपार्टमेंट में उनका वर्क रहेगा, कोई और भी उन्होंने पोजीशन या डेजिग्नेशन होल्ड कर रखी हो, नहीं, ये फुल टाइम होंगे। वो CCI के मेंबर हैं, CCI के चेयरपर्सन हैं, तो फुल टाइम वो CCI में ही वर्क करेंगे, कहीं और के डेजिग्नेशन होल्ड नहीं करेंगे। ठीक है। तो अब क्वेश्चन क्या उठता है कि ये चेयरपर्सन या मेंबर कौन लोग हो सकते हैं, कौन इनकी एलिजिबिलिटी या क्वालिफिकेशन क्या होगी, मतलब एक कौन होंगे जिनको इस सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। सो CCI के जो चेयरपर्सन और मेंबर हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट उन्हीं लोगों को अपॉइंट करेगी जो क्या हों, हाई कोर्ट के जज हों, है ना, या फिर उनके पास स्पेशल नॉलेज या प्रोफेशनल एक्सपीरियंस हो। अब अगर हम एक्सपीरियंस की बात कर रहे हैं ना, तो एक्सपीरियंस चार साल पाँच साल का नहीं, कम से कम पंद्रह साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। उनके पास स्पेशल नॉलेज हो, उनके पास प्रोफेशनल टेक्निकल एक्सपीरियंस हो, एटलीस्ट फिफ्टीन ईयर्स का एक्सपीरियंस हो in the field of what, international trade, economics, business, commerce, law, finance, accountancy, management, industry, public affairs, administration. ये सारे वो मैटर्स हैं जिनके रिगार्डिंग अगर किसी इंडिविजुअल को, किसी पर्सन को प्रोफेशनल नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, तो वो लोग जो हैं आपके इस पोस्ट के लिए CCI में मेंबर या चेयरपर्सन के लिए एलिजिबल होते हैं, राइट। और जिनकी अपॉइंटमेंट कौन करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट करते हैं। क्लियर है? तो ये चीज़ें हमें ध्यान में रखनी होगी। और अभी जब हम बात करते हैं फर्स्ट चेयरपर्सन की, तो फर्स्ट चेयरपर्सन हम आ, कहते हैं कि धनेंद्र कुमार जी थे, लेकिन अगर अगर भी हम करंट की बात करें ना, तो करंट में एक्टिंग चेयरपर्सन वर्क कर रहे हैं CCI में, आ, वो कौन है, संगीता वर्मा है। एक्टिंग चेयरपर्सन का मतलब क्या है कि जो रियल फुल टाइम चेयरपर्सन थे, जो अपॉइंटेड चेयरपर्सन थे, उनकी उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया, that is Ashok Kumar Gupta ji. उनके रेजिग्नेशन के बाद जो मेंबर थी संगीता वर्मा, उनको एज अ चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया, एक्टिंग चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया अक्टूबर 2022 में, राइट। तो अब ये जो अपॉइंटमेंट हुई है, वो जब अपॉइंटमेंट हुई सेंट्रल गवर्नमेंट ने की, तो वो तीन महीने के लिए अपॉइंटमेंट की थी, या जब तक हमारे नए चेयरपर्सन अपॉइंट होते उस टाइम पीरियड में जो भी अर्लियर होगा उनके लिए अपॉइंटमेंट हुई। लेकिन अभी जैन में उनकी डेट और एक्सटेंड कर दी गई, संगीता वर्मा की डेट और एक्सटेंड कर दी गई, तो अभी भी वो एज अ एक्टिंग चेयरपर्सन है, मतलब अभी भी वो चेयरपर्सन की तरह वहाँ पर वर्क कर रही हैं संगीता वर्मा CCI में। क्लियर है? तो ये चीज़ हमें याद रहनी चाहिए। और इनका जो टेन्योर है ना, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर हम इनका टाइम पीरियड की बात करें कि अगर एक बार ये अपॉइंटमेंट होते तो कब तक रहते हैं, तो जैसे मैंने अभी कहा कि ये तीन महीना ही है क्योंकि ये एक्टिंग चेयरपर्सन थे, बट अदरवाइज मेंबर और चेयरपर्सन का जो टेन्योर होता है वो कितना होता है, फाइव ईयर्स का होता है। मतलब फाइव ईयर्स तक वो वर्क करेंगे या फिर at the completion of the age of sixty five years, मतलब पैंसठ साल की उम्र उनकी हो जाए या पाँच साल उनको काम करते हो जाए, इन दोनों में जो सबसे पहले आ जाएगा उतने टाइम पीरियड तक ही वो एज अ चेयरपर्सन या एज अ मेंबर CCI में अपॉइंटेड रह सकते हैं। Is it clear? तो अब हम बात करते हैं CCI के Functions की, राइट, कि जो ये कमीशन है उनमें कौन लोग हैं, कैसे हैं, क्यों आए हैं, ये तो कमीशन क्यों बिठाई गई ये सब पता है, तो इनका काम क्या होगा, इनकी फंक्शनिंग क्या होगी, right. So ensure the benefit and welfare of the customer are maintain in Indian Indian market. Indian market में कस्टमर्स को, कंज्यूमर्स को, उनके वेलफेयर को मेंटेन रखना, उनको प्रमोट करना, उनके बेनिफिट को, उनके इंटरेस्ट को प्रमोट करना, ये इनका मेन काम रहेगा। To and accelerate and inclusive economic growth through ensuring fair and healthy competition. तो जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं उनमें फेयर और हेल्दी कंपटीशन हो, जिससे कि कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ हो सके, वो बढ़ती रहे, इकोनॉमिक ग्रोथ होती रहे, ग्रोथ होती रहे, ये भी काम CCI का होगा। Ensuring the efficient utilization of nation's resources through the execution of competition policies. Competition policies को प्रॉपरली एग्जीक्यूट करके नेशंस के जो रिसोर्सेज हैं उनका एफिशिएंट यूटिलाइजेशन करने का काम भी CCI का रहेगा। ये कॉम्पिटिशन्स कॉम्पिटिशन्स एडवोकेशीज को अंडरटेक करेगी। इसके अलावा जितने भी ओम्बुड्समैन है स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन को, उनको भी एंटी ट्रस्ट करेगी। जैसे होता है ना कि चीज़ें गलत तरीके से रिप्रेजेंट करना और आप जैसे कहते हैं ना चुगलखोरी एंड ऑल चीज़ें कि आपके ऑर्गेनाइजेशन के बारे में गलत चीज़, गलत अफवाहें, गलत बातें कहना, तो इस सब चीज़ें के रिगार्डिंग भी वो एंटी ट्रस्ट रहेंगी। Scrutinise any foreign companies that enters Indian market, तो अगर फॉरेन कंपनीज मार्केट में, इंडियन मार्केट में एंट्री ले रही हैं और वो कोई मर्जर या एक्विजिशन कर रही हैं तो CCI उनको प्रॉपरली चेक करेगी कि उनका इंटेंशन कैसा है, वो कॉम्पिटिशन लॉ को प्रॉपरली फॉलो कर रही हैं कि नहीं, और वो किस तरह से किस, किस इंटेंशंस के साथ या किस वर्किंग के थ्रू वो मर्ज और एक्विजिशन कर रही हैं, मर्जर एक्विजिशन कर रही हैं, तो उसको प्रॉपरली स्क्रूटनाइज करने का काम भी CCI करेगा। इसके अलावा interaction and cooperation with the other regulating authorities in the economy, जो अदर रेगुलेटिंग अथॉरिटीज़ होती हैं, बहुत सारी रेगुलेटिंग अथॉरिटीज़ आईआरडी, एफआरडी, मतलब बहुत सारी रेगुलेटिंग अथॉरिटीज़ वर्क कर रही हैं, तो उन सारी अथॉरिटीज़ के साथ कॉपरेशन और इंट्रैक्शन रखने का काम भी CCI करेगा। It also act as a business facilitators by ensuring that a few firms do not establish dominance in the market and there is a peaceful coexistence. So basically business facilitator का भी वर्क करेंगी कि मतलब ऐसा नहीं कि कुछ स्पेसिफिक फर्म है, ऑर्गेनाइजेशन है, वो ही अपना वर्क किए जा रही है, वो डोमिनेंट की पोजीशन होल्ड किए जा रही हैं, तो ऐसा ना होने पाए और एक पीसफुल इन्वायरमेंट क्रिएट हो और स्मॉल और जो लार्ज इंटरप्राइजेज हैं वो अच्छे से वर्क करें, उसको भी मेंटेन करने का काम किसका रहेगा, CCI का रहेगा। और आपको बता दें कि इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए कई बार CCI के पास बहुत सारे केसेस भी आते हैं। जैसे आप अमेजन, फ्लिपकार्ट का नाम सुने होंगे, ये सारे बहुत बड़े ई कॉमर्स ऑपरेटर्स हैं, इनके रिगार्डिंग CCI में केसेस गए हुए हैं, CCI इनको हैंडल कर रही है। और अगर मैं बात करूँ इनके केस की, तो जो दिल्ली का व्यापार महासंघ है या महासंग्रहालय, उन्होंने इसके रिगार्डिंग केस किया था कि ये जो ई कॉमर्स ऑपरेटर्स है ना, वो कुछ स्पेसिफिक जो सब सेलर्स है ना उनको फेवर दे रहे हैं, मतलब उन्हीं के प्रोडक्ट्स को अपने पोर्टल पे ज़्यादा सेल करते हैं, उनको ज़्यादा प्रमोट करते हैं अपने, अपने उस पे, मतलब अपने साइट्स पे। तो इससे क्या होता है कि पर्टिकुलरली उन्हीं सेलर्स के प्रोडक्ट सेल होंगे, जो छोटे मोटे और जो सेलर है उनको वो, वो प्रॉपर प्लेस उस मार्केट पे, जो ऑनलाइन मार्केट का पोर्टल है इनका, उस पे नहीं मिल रही है। तो ये ऐसे ऑपरेटर है जो स्पेसिफिक लोगों को ही ज़्यादा वैल्यू दे रहे हैं। इसी के रिगार्डिंग दिल्ली व्यापार ने CCI में इनकी केस की है और फ्लिपकार्ट और अमेजन के अगेंस्ट इस पर केस चल भी रहा था और यहाँ पे इनको पेनाल्टीज़ भी इम्पोज की गई हैं, क्योंकि CCI इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग बहुत है, क्योंकि उनका काम यही है ना कि हर चीज़ अच्छे से हो, ऐसा ना हो किसी के साथ जो बड़ी इंटरप्राइजेज़ हैं वो आगे बढ़ती चली जा रही हैं और जो छोटी इंटरप्राइजेज़ हैं उनको अच्छा प्लेटफॉर्म ही ना मिले, क्योंकि आपको पता है कि आजकल ऑनलाइन ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। अब ऐसे सिनेरियो में तो जितनी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं, जो बड़े ब्रांड हैं, वो इन ऑपरेटर्स को हायर कर ले, उनको अच्छे चार्जेस, अच्छे पैसे दे के कि उन्हीं के प्रोडक्ट को सेल किया जाए। तो जब सब ऑनलाइन ट्रेडिंग करेंगे और सिर्फ इन्हीं के प्रोडक्ट ही सेल हो रहे होंगे, मैक्सिमम इन्हीं के प्रोडक्ट सेल हो रहे होंगे, तो ऐसे सिचुएशन में जो छोटे-मोटे ट्रेडर्स होंगे उनको वो प्लेस नहीं मिल पाएगी, तो वो मार्केट से धीरे धीरे बाहर होने लग जाएंगे। तो इसीलिए ये है कि कुछ फेवर्ड लोगों को ये लोग जो प्रमोट कर रही हैं, कुछ स्पेसिफिक सेलर को जो प्रमोट किया जा रहा है वैसा ना हो, इसके लिए केस था और उन पे उनको पेनाल्टीज़ भी CCI के थ्रू इम्पोज की गई हैं, राइट। तो ये सब CCI की वर्किंग में आता है। अब हम बात करते हैं CCI के पावर की। तो जो देखिए CCI का जो पावर है ना वो थर्टी सिक्स, सेक्शन 36 के अंदर एक्सप्लेन किया गया है। और वहाँ पे क्या बोला गया कि जो ये कमीशन है ना वो अपनी प्रोसीजर को खुद ही रेगुलेट करने के लिए ऑथराइज है, मतलब उसके पास पूरी पावर है कि उसकी वर्किंग कैसे होनी है वो खुद करेगी। और ये बात जो दी गई है वो देखिए ये सारे सेक-, पावर सेक्शन 36 में दिए गए हैं। और ये जैसे मैंने पहला पॉइंट लिखा तो ये सेक्शन 36 सबसेक्शन 1 के अंदर आता। तो इसी तरह से जो है, अ, सारे सेक्शंस यहाँ पे इंट्रोड्यूस होंगे, सेक्शन एंड सब सेक्शन। इसके अलावा, अ, कमीशन के पास और क्या पावर है कि उन जो सिविल कोर्ट के पास पावर होती है वो सारी की सारी पावर किसके पास होती है, कमीशन के पास होती है। और ये जो पावर वो कहाँ दी गई, सेक्शन 36 सबसेक्शन 2 में दी गई है। अब सिविल कोर्ट के पास क्या क्या पावर होती है, तो जो भी सिविल कोर्ट के पास पावर होगी वो सारी की सारी कमीशन होगी। जैसे, जैसे हमें बात करें कि समन भेजने की, समन इन द सेंस कि कोई नोटिस भेजना या कोई, अ, नोटिस गई हो उसके अगेंस्ट रिट लिख के भेजना, है ना। तो समन्स मतलब होता है कि, अ, जो अगर समन किसी को भेजा जाता है इसका मतलब होता है कि आपको बोला जा रहा है कि आप मजिस्ट्रेट के सामने या जज के सामने प्रेजेंट हो, मतलब अटेंडेंस आपकी हो। तो इस तरह से वो किसी भी कमीशन जो है किसी को भी समन सेंड कर सकती है, क्योंकि ये सिविल कोर्ट भी कर सकती है, तो सेम पावर है। इसके अलावा requiring discovering the creation of documents, तो कोई भी पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट्स है उसको सर्च करना, उसको ढूंढना, जो भी ज़रूरत है उसको मंगाना, ये सारे काम, अ, कमीशन कर सकती है, CCI कर सकती है। मतलब ये सारे सिविल कोर्ट के पावर हैं जो CCI कर सकती है। एविडेंस रिसीव कर सकती है, अगर विट-, कोई विटनेस है या कोई डॉक्यूमेंट्स है तो उसको एग्जामिन करने के लिए बुला सकती है, उसके अगेंस्ट कोई चार्जेस एप्लीकेबल करना तो वो कर सकती है। पब्लिक रिकॉर्ड्स, कोई डॉक्यूमेंट्स है उसकी कॉपी है किसी भी ऑफिस से मंगानी है तो वो भी मंगा सकती है कि पर्टिकुलरली जैसे कोई भी बिजनेस एंटरप्राइज है हमें उनकी, उनका कोई भी डॉक्यूमेंट चाहिए, उनके कोई बुक्स ऑफ अकाउंट्स चाहिए, कोई भी चीज़ चाहिए, उसकी कॉपी चाहिए तो हम उसको, अ, मतलब मंगा सकती है, CCI उसको प्रिंट करवा के मंगवा सकती, उसकी कॉपी मंगवा सकती है, उनके पास पूरी पावर होती है। पावर टू कंडक्ट इंक्वायरी, किसी के भी रिगार्डिंग इंक्वायरी करनी है तो वो पूरी पावर है। आप ऐसा नहीं कह सकते कि आप कौन होते हम पे इंक्वायरी करने वाले, नहीं, अ, CCI के पास पूरी पावर है, वो किसी के भी अगेंस्ट इंक्वायरी कर सकती है, राइट। तो ये हमारा क्या हो गया, 36 सबसेक्शन 2 के अंदर आने वाले पावर हो गए जो सिविल कोर्ट को मिलते हैं, सेम पावर उनको मिलते हैं। इसके अलावा कमीशन के पास एक और पावर होती है जो, अ, 36 सबसेक्शन 3 में बताई गई कि वो किसी भी स्पेशलिस्ट को रिस्पेक्टिव फील्ड से बुला सकते हैं। मतलब अगर उनको पर्टिकुलरली किसी फील्ड में कोई नॉलेज चाहिए या उनको लगता है कि इस चीज़ के बारे में हमें कुछ और जानना है तो वो उस रिस्पेक्टिव फील्ड के स्पेशलिस्ट को बुला सकते हैं, उनसे बात करके उनसे इन्फॉर्मेशंस ले सकते हैं। वो इकोनॉमिक्स, कॉमर्स, अकाउंटेंसी किसी भी फील्ड के वो स्पेशलिस्ट हो सकते हैं। इसके अलावा डायरेक्ट एनी पर्सन, और ये सेक्शन 36 सबसेक्शन 4 के अंदर आता है, तो वो किसी भी पर्सन को डायरेक्शंस दे सकते हैं, कह सकते हैं कि वो अपनी बुक्स को, अपने अकाउंट्स को या किसी और डॉक्यूमेंट्स को तुरंत प्रोड्यूस करे, मतलब तुरंत ला के दे, फर्निश करे ना, आप हमें दे। तो जैसे कि अगर आप CCI है तो आपने किसी भी पर्सन को बोलना है कि आपके डॉक्यूमेंट्स हमें चाहिए हैं, तो वो, वो सारे डॉक्यूमेंट्स लेके आपके सामने प्रेजेंट हो जाएगा। तो ये उनकी पावर में भी जो हाई, जो सिविल कोर्ट के अंदर जो पावर है तो वो तो है ही है, पर उनका खुद का भी इस एक्ट में भी इनको इस सेक्शन के अंदर पावर दिया गया है कि किसी भी पर्सन को डायरेक्ट करके उनसे बुक्स ऑफ अकाउंट्स या कोई और डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करा सकते हैं, या कोई भी एविडेंस, कोई भी इंफॉर्मेशन उनको चाहिए उस ट्रेड के रिगार्डिंग तो वो, वो भी फर्निश करा सकते हैं। इसके अलावा उनके पास पावर होती है cease and desist order pass करने की। इसका मतलब पर्टिकुलरली जो भी चीज़ चल रही हो उसको तुरंत इमिडिएटली स्टॉप करने की पावर जो होती है वो भी CCI के पास है। मतलब अगर उन्हें लगा कि कोई मैलिफाइड वर्क हो रहा है, कोई ऐसा या ऑर्गेनाइजेशन ऐसा काम कर रही है जो एंटी कंपटीशन से रिलेटेड है, तो ऐसे चीज़ों में क्या करेंगे, उसको तुरंत स्टॉप करने की पावर भी इनके पास है, जिसको कहते हैं release cease and desist order देना। Impose fine and penalties, fine and penalties impose करने की पावर है। पास ऑर्डर अल्टरिंग एग्रीमेंट, अगर कोई मर्जर हुआ है, कोई अमलगमेशन हुआ है और उसमें कोई एग्रीमेंट आपने बना रखा और आप कहते हैं देखिए हमारे पास ये एग्रीमेंट और उसी एग्रीमेंट के हिसाब से हम काम कर रहे हैं, पर वो एग्रीमेंट में जो बातें लिखी गई वो ऐसी बातें हैं जो कॉम्पिटिशन के अगेंस्ट हैं या उस इकॉनमी पे एडवर्स इफेक्ट डालेंगी या कंज्यूमर पे एडवर्स इफेक्ट डालेंगी, तो CCI के पास पूरा पावर है कि उस एग्रीमेंट को अल्टर करा दे कि नहीं ये चीज़ें नहीं होंगी, इसको अल्टर करिए, तो उसको भी अल्टर करने का भी ऑर्डर पास करने की पावर इनके पास है। ऑर्डर ऑफ डिमर्जर, तो अगर कोई अमलगमेशन, मर्जर, डिमर्जर हो चुक, कोई, कोई मर्जर वगैरह हुआ है तो उसको अगर उन्हें लगता है कि ये गलत है तो उसको डीमर्जर मतलब उसको कैंसिल करने की भी पावर इनके पास है। इसके अलावा किसी भी मर्जर को, किसी भी अमलगमेशन को, किसी को एक्विजिशन को अगर उन्हें लगता है कि ये सही तरीके से हुआ है तो उसको अप्रूव भी ये कर सकती हैं, है ना। तो ये सारी की सारी CCI की पावर है। सो, अब हम बात करते हैं पेनाल्टीज़ की, है ना, कि CCI किस तरह की पेनाल्टीज़ या फाइन्स इम्पोज कर सकती हैं और कब कर सकती हैं। तो अगर किस CCI ने कोई ऑर्डर पास किया था और उस ऑर्डर का कॉन्ट्रवेंशन हुआ है, मतलब उस ऑर्डर को नहीं माना गया है और ऐसा कुछ किया गया है, तो इस सिचुएशन में CCI के पास पूरी पावर होती है कि वो पेनाल्टी इम्पोज कर देती हैं। सो, अगर किसी पर्सन को किसी रीजनेबल कॉज के, मतलब बिना, बिना कोई रीजनेबल कॉज दिए अगर किसी ने कोई ऑर्डर CCI ने दिया था रिगार्डिंग सेक्शन 27, 28, 31, 32, 33, 42A, 43A के अंदर, तो उस सिचुएशन में अगर उन्होंने प्रॉपर रीज़न नहीं दिया कि उन्होंने किस, किस लिए इस ऑर्डर को प्रॉपर फॉलो अप नहीं किया, तो इस सिचुएशन में वो उन पे पेनाल्टीज़ इम्पोज करेंगी। अब अगर आपने ऐसा कुछ किया है तो किस तरह की कितने अमाउंट की पेनाल्टी लगेगी, तो वहाँ पे बताया गया है।
कि ये जो पेनाल्टी का अमाउंट होगा ना वो एक लाख रुपए से लेके जो पर डे जितने दिन तक आपने ये चीज़ें फर्निश नहीं की होंगी, बताई नहीं होंगी, तो पर डे के हिसाब से एक लाख रुपए लगेगा। और कब तक? मैक्सिमम रुपीज़ वन करोड़, मतलब one lakh rupees one lakh rupees लगता जाएगा और मैक्सिमम लिमिट होगी वन टेन करोड़ तक की मैक्सिमम लिमिट, मतलब एक लाख से दस करोड़ तक के रुपए में आपका ये फ़ाइन आप पे लग सकता है। अब ये जो सेक्शंस है ना बेसिकली ये किस चीज़ के रिगार्डिंग होते हैं कि जैसे आप अपने इंटरप्राइज की जो पोजीशन उसको अब्यूज़ कर रहे हों, या कोई इंक्वायरी आपको की गई थी, आपने अपने डोमिनेंट पोजीशन ऑर्डर अपना ट्वेंटी टू है सेक्शन ट्वेंटी सेवन, वो यही कहता है कि अगर आपने कोई आपकी जो कोई पोजीशन थी, कोई डोमिनेंट पोजीशन, उसको आपने अब्यूज़ किया, उसके अगेंस्ट आपको इंक्वायरी मांगी गई थी और आपने उसको फर्निश नहीं किया, आपने उसका रीज़न प्रॉपर नहीं दिया, तो उस केस में, या आपने उसका रिप्लाई नहीं किया, तो उस केस में आप पे ये पेनाल्टीज़ इम्पोज करेंगे। आपको बता दें इसी चीज़ के रिगार्डिंग गूगल पे भी ये CCI में केसेस हुए हैं। तो गूगल पे क्या हुआ है, इन पे एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस करने का केस हुआ है जिसमें नाइन बिलियन, नाइन बिलियन तक की पेनाल्टीज इम्पोज की गई है, राइट। और ये हुआ क्या एक्चुअली, ये ऐप स्टोर के रिगार्डिंग है कि जो ऐप डेवलपर है उनको ये फोर्सफुली ये कहते हैं कि मतलब उन्हीं ऐप के थ्रू, इनकी इनबिल्ट ऐप के थ्रू ही पेमेंट किया जाए, थर्ड पार्टी का जो ऐप पेमेंट के होते हैं वो चीज़ों को इंक्लूड ना किया जाए। तो इस तरह की चीज़ें इनके रिगार्डिंग आई जिस पे कि, अ, CCI में केस चला और उस पर इन पे पेनाल्टी भी इम्पोज की गई है गूगल पे। तो कहीं ना कहीं इन पे एंटी ट्रस्ट का भी कि मतलब ये ट्रस्टेबल वर्क नहीं कर रहे क्योंकि गूगल का बहुत सारी चीज़ें इनबिल्ट आती हैं। इसी तरह इनके एंड्रॉयड के लिए भी केस किया गया है गूगल पे कि ये एंड्रॉयड सिस्टम में अपनी ही चीज़ों को, अ, इनबिल्ट करा रहे हैं और जो कुछ और ऐप्स हैं उनको परमिशन नहीं दी जा रही कि अगर आपको ये चीज़ें लेनी है या पर्टिकुलर गूगल का ये ऐप लेना है एंड्रॉयड में तो फिर बाकी ऐप्स को हटाना पड़ेगा। इस तरह से इनका कुछ सिस्टम एंड्रॉयड का था जिसके रिगार्डिंग भी केसेस चले हैं। तो ये, ये सब क्या है, ये, ये, ये लोग, अ, इंटरप्राइज है जो डोमिनेंट पोजीशन होल्ड करते हैं, अब उस पोजीशन को आप अब्यूज़ कर रहे हो कि मेरा ही होना चाहिए, तो इस तरह पे केसेस आते हैं और केसेस आते हैं तो पनिशमेंट भी होती है और फाइन्स भी लगते हैं, राइट। तो जैसे मैंने बताया इन पे नाइन बिलियन का फाइन गूगल पे लगा हुआ है। अब इस इनका इसका मतलब ये नहीं है कि इन्होंने उस पर रिप्लाई नहीं किया, लेकिन हाँ उनकी पनिशमेंट हुई क्योंकि उन वो केस हार गए कि उन्होंने जो चीज़ें अगेंस्ट उनकी की गई उसमें वो पाए गए कि उन्होंने ये चीज़ें करी हुई हैं, तो इसलिए उन पर पेनाल्टी इम्पोज की गई है, राइट। सो अब इसके अलावा क्या है कि if any person does not comply with the order और डायरेक्शन इशूड और fails to pay the fine imposed, तो अगर कोई ऑर्डर या डायरेक्शन इशू किया गया था उसको आपने कंप्लाई नहीं किया या आप पे कोई फ़ाइन इम्पोज की गई थी आपने वो फ़ाइन पे नहीं करी है, तो ऐसे सिचुएशन में आप पे अगेन पेनाल्टी लगती है। और वो पेनाल्टी जो होती है वो क्या होती है, इम्प्रिजनमेंट, इम्प्रिजनमेंट की पेनाल्टी होती है, मतलब कि आपको जेल जाना पड़ सकता है। और ये जो जेल जाना होगा, जो इम्प्रिजनमेंट होगा वो, अ, तीन साल तक का हो सकता है और सम केसेस में ट्वेंटी फाइव करोड़ रुपीज़ भी हो सकता है। और ये भी हो सकता है कि इम्प्रिजनमेंट भी हो, ट्वेंटी फाइव करोड़ रुपीज़ भी देने पड़े, दोनों हो सकता है। तो इस तरह से अगर वो डिपेंड करता है कि किस तरह का आपका नेचर ऑफ डिफ़ॉल्ट रहा है, तो उस सिचुएशन में इस तरह की पेनाल्टी इम्पोज की जाती है CCI के थ्रू। इसके अलावा कि अगर आपने कोई फॉल्स स्टेटमेंट दे दिया या गलत इन्फॉर्मेशन दे दी, इंक्वायरी की गई, आपने गलत स्टेटमेंट दिया या गलत डॉक्यूमेंट्स फर्निश किए हैं, तो उस सिचुएशन में भी आप पे पेनाल्टी इम्पोज की जाएगी। और वो जो पेनाल्टी का अमाउंट होता है वो कम से कम पचास लाख रुपए होगा, मतलब पचास लाख रुपए से लेके एक करोड़ रुपए तक में आप पे ये पेनाल्टी लगाई जा सकती है अगर आपने क्या किया हो, गलत स्टेटमेंट CCI को दिया हो या गलत मटेरियल फर्निश किया हो। Power to impose penalty for non furnishing of information on combinations. अगर कोई मर्जर एक्विजिशन या अमलगमेशन इस तरह का कोई कॉम्बिनेशन हुआ है और उसके रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन मांगी गई थी और वो इन्फॉर्मेशन फर्निश नहीं की गई ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, तो उस पर भी पेनाल्टी इम्पोज की जाएगी। और वहाँ पे जो, अ, पेनाल्टी इम्पोज की जाएगी वो वन परसेंट ऑफ टर्नओवर या वन परसेंट ऑफ एसेट्स, दोनों में जो भी हायर होगा ना वो आपका चार्ज होगा, वो पेनाल्टी आप पे लग जाएगी। सो बेसिकली ये सारी की सारी पेनाल्टीज़ इम्पोज की जाती हैं CCI के थ्रू। और आप देख रहे हैं कि बहुत सारे केसेस और बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी, चीज़ें ऑलरेडी CCI में चल रही होती हैं। So it's all about CCI. Wish you all the best. Thank you so much.